Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नई मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आपके लिए आज लेके आया हूं कल के लिए best intraday trading tips जो कि आपको एक जोरदार और एक शानदार प्रॉफिट दे सकते हैं। अब उससे पहले जो भी हमारे ट्रेडर्स हैं जिनको भी हमारे साथ ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox एंड Angel broking का लिंक दिया हुआ है। आप वहां पर जाके इजीली तरीके से demat account open करवा के, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, हमारे साथ प्रीमियम टेलीग्राम में ज्वाइन होकर हमारे साथ ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट सीख सकते हैं एंड कर सकते हैं, ठीक है। Then नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों हमारा टेलीग्राम का लिंक भी दिया है, वहाँ पर जाके ज्वाइन हो जाइए क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पर इंट्राडे की टिप्स प्रोवाइड की जाती है और सभी न्यूज़ अपडेट भी की जाती है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आज का मार्केट अपडेट दे देता हूँ। तो देखिए मार्केट में जिस प्रकार से गिरावट हो रही थी, जिस जिस प्रकार से अपसाइड हो रही थी, बाइंग हो रही थी, ठीक है, लेकिन उसको सस्टेन नहीं कर पा रहा था क्योंकि एक प्रकार से अगर देखा जाए दोस्तों तो पूरा बैंकिंग सेक्टर शानदार तरीके से बुलिश था और वहीं पर अकेला अकेला अगर मैं बात करता हूँ रिलायंस एक बियरिश था जिसमें हमारे जो मार्केट को पूरा नीचे खींच रहा था और बैंकिंग सेक्टर मार्केट को ऊपर खींच रहा था, क्योंकि आप लोगों को पता है हाई वेटेज है रिलायंस, ठीक है, चौदह का है उसका वेटेज अगर देखा जाए, वहीं पर बारह का अगर मैं बात करूँ तो एच डी एफ सी का है, तो एच डी एफ सी में उतनी कुछ खास मूवमेंट नहीं थी, लेकिन आई सी आई सी एक्सिस बैंक इनमें थी तो, लेकिन मोमेंटम के हिसाब से आप देखेंगे तो मार्केट मात्र ग्यारह हज़ार छः सौ सत्तर के लेवल पर ही क्लोज हुआ है, कुछ हल्की सी तेज़ी हमें देखने को मिली है, ठीक है। यहाँ पर देखोगे तो करीबन 26 स्टॉक पॉजिटिव थे, सॉरी तेईस स्टॉक पॉजिटिव थे, 26 स्टॉक नेगेटिव थे और एक स्टॉक में दोस्तों हमें कोई भी चेंज नहीं देखने को मिला, ठीक है। टॉप गेनर की अगर बात करते हैं तो आप IndusInd, ICICI, Axis bank, HDFC ये सभी बैंक के दोस्तों आज के दिन में एक अपसाइड का मूवमेंट लेके काफ़ी अच्छी कंडीशन में खड़ी रही थी। वहीं पर टॉप लूजर की बात करते हैं Reliance, DB slab, R I Eicher motor, H C L and Tata L Tata steel, ये सभी कंपनियां दोस्तों इतनी गिरावट के साथ आज रही थी कि मार्केट को इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लूज़र के तरफ बार बार लेते गए, ठीक है। वहीं पर आप देखिए दोस्तों आप लोगों के लिए जो दो स्टॉक है प्रॉपर टेक्निकल फंडामेंटल के रिसर्च के अकॉर्डिंग लेकर आया हूँ, ठीक है। Proper target and stop loss दूंगा, आप लोग नोट डाउन भी करिएगा, ठीक है। जो भी दिक्कत आती है नीचे कमेंट करिए, कमेंट का प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्स दिया जाएगा। टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम पर भी आप लोगों को अपडेट किया जाएगा। Then आप लोगों को और भी कुछ दिक्कत आती है टारगेट या स्टॉप लॉस मेंटेन करने में, आप लोग आपके हिसाब से भी मेंटेन करके चल सकते हो या आपके जो भी फाइनेंशियल एडवाइज़र या ब्रोकर है उनसे भी कंसल्ट करके पोजीशन बना के काम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आपका जो फर्स्ट स्टॉक है उसके ऊपर लेके चलता हूँ।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आप लोगों के लिए जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है भारती एयरटेल लिमिटेड। भारती एयरटेल में पिछले कुछ दिनों से अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है, ठीक है। आप अगर देखेंगे आज की डेट में आज भी पाँच परसेंट की तेज़ी, पॉइंट में देखोगे तो करीबन इक्कीस पॉइंट की क्लोजिंग प्राइस देख रहे हो तो चार सौ पचपन रुपये का प्राइस है, ठीक है। क्लोजिंग प्राइस अगर देख रहे हो चार सौ तैंतीस रुपये पिचहत्तर पैसे, ओपन हुआ चार सौ पैंतीस रुपये पे, गैप अप ओपनिंग लिया, हाई लगाया चार सौ साठ का और लो लगाया चार सौ पैंतीस का। प्रीवियस क्लोज और हाई से कंपैरिजन करेंगे तो स्टॉक में आपको देखने को मिलेगा तीस से पैंतीस पॉइंट का अप और डाउन साइड का, दोनों साइड का मूवमेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। वहीं स्टॉक में अगर मैं बात करता हूँ trade volume number of share में तो करीबन दो करोड़ इक्यासी लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ क्वान्टिटी का वॉल्यूम हमें देखने को मिला। ये वॉल्यूम हमें इंट्राडे में काफ़ी हेल्प रहता है दोस्तों, जिसमें हम कल की डेट में अनुमान लगा सकते हैं कि स्टॉक का मूवमेंट चार्ट पे किस प्रकार से कर सकता है, ठीक है। अब देखिए जिस प्रकार से तेजी कंटिन्यूसली चल रही है स्टॉक में, तो ऐसा लग रहा है कि काफ़ी जल्दी हमें बावन बिग का हाई ब्रेक होते देखने को मिल सकता है, जो कि मई महीने का है छः सौ बारह रुपये का, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो चौदह नवंबर दो हज़ार उन्नीस, मतलब इसी महीने का बावन बिग का लो था साढ़े तीन सौ रुपये का, लेकिन हो सकता है इसी महीने अपने को बावन बिग का हाई ब्रेक होते देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब यहीं पर आज की डिलीवरी पैटर्न अगर देखते हैं तो ये भी काफ़ी सपोर्ट करती है अपने को लेवल जनरेट करने में दोस्तों एक स्टॉक में, जो कि इंट्राडे के लिए खास रहता है। तो आप देख सकते हो चौंतीस परसेंट की डिलीवरी है। क्वांटिटी अगर आप देखेंगे तो छियानवे लाख बाईस हज़ार आठ सौ निन्यानवे क्वांटिटी हमें क्या देखने को मिल रही है डिलीवरी पैटर्न। अब चलिए चार्ट पे देखते हैं, चार्ट पे क्या मोमेंटम मिलता है कल के लिए, ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप चेक कर सकते हो चार्ट पे वन साइडेड मूवमेंट था। वन साइडेड मूवमेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए बाइंग हुआ, फिर यहाँ पर नया रजिस्टर बना, थोड़ा सा स्टॉक नीचे आया, फिर अप साइड मूवमेंट नीचे एक नया रजिस्टर बना, फिर अप नीचे आया थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद फिर एकदम बाइंग हुई स्टॉक में यहाँ पर, तो यहाँ पर एक नया मूव हुआ, फिर यहाँ पर स्टॉक फ्लैट हुआ, फिर यहाँ पर एक नया मूव बना। मतलब स्टॉक में ऐसा था कि दोस्तों थोड़ा ऊपर जा रहा था, प्रॉफिट बुकिंग के बाद नीचे आ रहा था, फिर जो बाइंग हो रही थी वो अच्छी खासी कंडीशन में स्टॉक को ऊपर लेके जा रही थी। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको ऐसे ही देखने को मिला, लेकिन जो सेकेंड हाफ में देखने को मिल रहा है मतलब आखिरी समय पर, वो भी स्टॉक में थोड़ा सा मूवमेंट अपसाइड का, मतलब गिरा है लेकिन अपसाइड का। तो ये अपसाइड का जो मूवमेंट है हमें कल की डेट में मिल सकता है। अब देखिए पाँच दिन में जो स्टॉक में तेजी देखने को मिल रही है करीबन चार पाँच परसेंट की, अगर एक महीने की मैं बात करता हूँ तो एक महीने में काफ़ी शानदार तेजी है। अब छः महीने की अगर रिटर्न की मैं बात करता हूँ तो छः महीने में गिरावट है, क्योंकि मई महीने में स्टॉक ने बावन बिग का अपना हाई लगाया था, जिसके बाद से आप देख सकते हो चौदह परसेंट का स्टॉक में गिरावट हो चुकी थी, ठीक है। तो मोमेंटम जो है दोस्तों आप लोगों को क्लियरली बता दिया है कि जिस बिहाफ पे यहाँ पर ट्रेड करा था, हो सकता है कि जो यहाँ पर बंद हुआ उसको लेके कल अपसाइड का गैप अप ओपनिंग ले और अपना टारगेट हिट करके उसके बाद स्टॉक में मोमेंटम डाउन साइड का हो सकता है, ठीक है। तो एक बाइंग का अपॉर्चुनिटी है, उसको देखते हैं अपन टारगेटेड स्टॉप लॉस में किस प्रकार से कन्वर्ट करते हैं।
टारगेट एंड स्टॉप लॉस बताने से पहले आप लोगों को एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, आप प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करेगा, टेलीग्राम भी हमारा ज्वाइन कर लीजिएगा और फटाफट से demat account open करवा के हमारे साथ ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करिएगा, ठीक है। अब देखिए कल की डेट में अगर स्टॉक को आप बाय करना चाहते हो तो करीबन दोस्तों छः सौ साठ रुपये से जो लेवल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो हाई है यहाँ पर, ठीक है, ये हाई अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है कल के लेवल के लिए, ठीक है। अब देखिए मोमेंटम आज पाँच परसेंट का हुआ, अपने को पाँच परसेंट का टारगेट नहीं रखना है, अपने लिए एक या डेढ़ परसेंट का भी टारगेट रहेगा, मतलब चार सौ पैंसठ, ये अपने लिए काफ़ी बेहतर रहेगा, ठीक है। पाँच पॉइंट का टारगेट लीजिए, अगर करीबन अपन एस एल लेके चलते हैं तो सात तीन पॉइंट का आप एस एल लेके चल सकते हो। चार सौ साठ पे बाय है, चार सौ पैंसठ पे प्रॉफिट बुकिंग है और चार सौ पिचहत्तर रुपये पे, सॉरी चार सौ सत्तावन रुपये पे अपना दोस्तों एस एल लेके चलेंगे, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग अगर आप मोमेंटम करोगे आपको अच्छी खासी कंडीशन में ट्रेड मिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब आप लोगों को सेकंड स्टॉक के ऊपर लेके चलता हूँ, उसका भी proper target and stop loss chart पे ले जाके समझाऊंगा। तो दोस्तों आप सेकंड स्टॉक देख सकते हो बैंकिंग सेक्टर से आज हमने फिर से आईसीआईसीआई बैंक को ही लेके आए हैं, क्योंकि जो बैंकिंग में मूवमेंट हो रहा है आईसीआईसीआई बैंक में ही हो रहा है। लास्ट फ्राइडे भी हमने आप लोगों को मंडे के लिए यही स्टॉक रिकमेंडेड किया था और अच्छी खासी तेजी हमें आईसीआईसीआई बैंक में देखने को मिली थी, ठीक है। आप अगर देख रहे हैं आज की कंडीशन, रिजल्ट के पीछे छः परसेंट का रिटर्न आज दिया स्टॉक ने। अप साइड में करीबन पॉइंट में देखोगे तो तेईस पॉइंट, करीबन चार सौ सोलह रुपये पे क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज देखोगे तीन सौ बानवे रुपये साठ पैसे, ओपन हुआ चार सौ सत्रह, हाई लगा रहा है चार सौ बाईस रुपये अस्सी पैसे और लो लगा रहा है चार सौ सात रुपये का दोस्तों, ठीक है। वहीं आपको देखने को मिलेगा trade volume number of share में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव ट्रेडर यहाँ पर आ चुके थे, तो वन साइडेड मूवमेंट हमें देखने को मिला। करीबन सात करोड़ छब्बीस लाख अंठानवे हज़ार सात सौ सतहत्तर क्वांटिटी हमें क्या देखने को मिली आज की डेट में वॉल्यूम। बाकी इतना वॉल्यूम, इतना खास वॉल्यूम आज तक इसमें क्रेडिट नहीं हुआ दोस्तों, ठीक है। वहीं पर अगर आप देखेंगे डिलीवरी सॉरी बावन वीक का है, पाँच सौ बावन रुपये का है, जो कि दिसंबर मंथ का है, ठीक है। अब स्टॉक में जो तेजी है अगर वो कंटिन्यूसली बनी रहती है तो हो सकता है दिसंबर महीने तक स्टॉक में नया बावन वीक का हाई बन सकता है। दिसंबर महीने को यहाँ से मात्र एक महीने बचा है, ये महीना पूरा दिन उसके बाद दिसंबर का महीना लग जाएगा, ठीक है। फिर आप देख सकते हो मार्च महीने में आपको देखने को मिल रहा है दो सौ अड़सठ रुपये का बावन बिक का लो। अब यहाँ पर डिलीवरी पैटर्न काफ़ी खास डिलीवरी पैटर्न उठी है दोस्तों आज भी। यहाँ पर आप देख सकते हो इकतीस दशमलव तिरसठ परसेंट की क्वांटिटी में देखोगे दो करोड़ उनतीस लाख संतानवे हज़ार चार सौ चौवालीस क्वांटिटी, मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग डाटा हमें देखने को मिल रहा है इस पैटर्न में। तो अब चलिए चार्ट पे लेके चलता हूँ, क्या मोमेंटम मिलता है ये भी देख लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट वन साइडेड मूवमेंट है दोस्तों, कोई सी भी हल्की सी भी गिरावट हमें देखने को नहीं मिली, क्योंकि जो ट्रेडर्स बैठ गया था एक बार उसने डेफिनेटली उठने की कोशिश ही नहीं की, ठीक है। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा हल्का सा गिरावट, देन उसके बाद स्टॉक में अप साइड का मूवमेंट, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखने को कुछ नहीं देखने को मिलेगा। कैंडल भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा लगभग 95% की ऐसी कैंडल है जो दोस्तों जो आपको ग्रीन में ही देखने को मिलेगी, ठीक है। लेकिन छोटा सा मूव है अपसाइड का यहाँ पर अपने को मिल सकता है। डिलीवरी भी काफ़ी खास उठी है कि कल की डेट में इनका अगर प्रेशर रहेगा तो अच्छा खासा मूवमेंट हमें दे सकता है। अब देखिए स्टॉक में अगर मैं बात करता हूँ पाँच दिन का डाटा, पाँच दिन के डाटे में पाँच छः परसेंट का रिटर्न है। एक महीने के रिटर्न की अगर मैं बात करता हूँ ग्यारह परसेंट का है। छः महीने में अगर आप देख सकते हो करीबन तेईस परसेंट का रिटर्न है। मतलब दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग डाटा हमें देखने को मिल रहा है इस स्टॉक में, जो कि बैंकिंग सेक्टर में आप लोगों को पता है लीडर के बाद यही काम करता है। और सबसे ज़्यादा मैं अगर बात करता हूं दोस्तों तो लीडर के बाद इसी ने अच्छा खासा रिजल्ट पेश किया है। लीडर तो बाद में इसने सबसे अच्छा रिजल्ट पेश किया, तो अभी बैंकिंग सेक्टर को पूरी तरीके से आईसीआईसीआई बैंक ही संभाल रहा है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को यहाँ पर टारगेट एंड स्टॉप लॉस बता देता हूँ। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करिएगा, ठीक है। जो भी मैं आपको टारगेट एंड स्टॉप लॉस दे रहा हूं, देखिए हाई लगाया है चार सौ बाईस का, ठीक है। तो हम स्टॉक में बाइंग लेवल बना सकते हैं दोस्तों चार सौ इक्कीस का, ये अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगर इसको ब्रेक करता है दोस्तों तो डेफिनेटली कल की डेट में हमें चार सौ छब्बीस रुपये का लेवल और चार सौ तीस रुपये का लेवल देखने को मिल सकता है। लेकिन हमें एक ही टारगेट के साथ जा रहे हैं जो कि पाँच पॉइंट का चार सौ छब्बीस का। एसीएल की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों जो लो प्राइस है, जैसे कि यहाँ पर आप क्लोजिंग प्राइस देख सकते हो चार सौ सत्रह का है, तो हम इसको ही अपना एसएल बना सकते हैं, नहीं तो हम चार सौ अठारह का भी बना सकते हैं, ठीक है। तो हम चार सौ अठारह के साथ जा रहे हैं, मतलब तीन पॉइंट का एसएल है और करीबन पाँच पॉइंट का टारगेट है। दोनों ही स्टॉक में सेम प्राइस है दोस्तों, मतलब पाँच पॉइंट का एसएल और थोड़ी तीन पॉइंट्स का एसएल और पाँच पॉइंट का टारगेट है, ठीक है। अब देखिए ये टारगेट है स्टॉप लॉस आप लोगों को समझा है, आप लोगों को नहीं भी समझ में आता है तो आप कमेंट करिए किसी भी स्टॉक से रिलेटेड या टारगेट स्टॉप लॉस से रिलेटेड, या आप लोग आपके हिसाब से भी टारगेट या स्टॉप लॉस मेंटेन करके चल सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो क्लोज करते समय यही बोलूँगा, Profit Guru चैनल को आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए। आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को लाइक करिए, टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, डीमेट अकाउंट ओपन करवा के हमारे साथ ट्रेड भी जरूर करिए। Thank you दोस्तों।